इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। जब भी एसिडिटी होती है तो Jark Pharma Acidon Syrup acidity और गैस से राहत देता है। यह अम्लता के खिलाफ प्रभावी कार्रवाई प्रदान करता है, पेट दर्द को कम करता है और लंबे समय तक राहत के लिए पेट को अतिरिक्त एसिड बनाने से बचाता है। ये पाचन में सुधार और गैस्ट्रिक मुद्दों के इलाज में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह अपच, अपच, अति अम्लता, गैस्ट्रिक अल्सर और पेट से संबंधित किसी भी अन्य संकट के इलाज में उपयोगी है। दो, यह एक इम्यूनोमॉड्यूलेटर है जिसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं और यह पाचन अग्नि को संतुलित करता है। तीन, इसमें कसैले, कायाकल्प, रेचक के साथ साथ रेचक गुण भी होते हैं जो अम्लता, गैस और कब्ज के इलाज में उपयोगी होते हैं। चार, इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और पाचन शक्ति में सुधार होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।